जय हिंद दोस्तों। चलिए दोस्तों बात करते हैं इस एक और क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में क्या कहा गया, A B C triangle A B C the line parallel to B C A B and A C at point P and Q respectively. If A B and A P in ratio five ratio three then find A Q ratio Q C. यानी कि एक ट्राइंगल दे रखा है मुझे यहाँ पर, ये मुझे ए, ये मुझे बी और ये मुझे सी दे रखा है। इसकी एक पैरेलल लाइन दे रखी है, पैरेलल लाइन क्या दे रखी है आपकी, ए सी पर जो दे रखी है आपकी वो पॉइंट दे रखा है आपका P, और ए सी पर क्या है P, ए सी पर आपका क्यू पॉइंट दे रखा है और इस पर आपका P पॉइंट दे रखा है। और एग्जामिनर ने ए बी, ए बी जो दे रखा है वो फाइव दे रखा है मुझे, गिवन दे रखा है, और ए पी कितना दे रखा है मुझे आपका थ्री दे रखा है। तो इसका मतलब ये थ्री है तो ये वाला पूरा मेरा टू होने वाला है, ठीक है। इस क्वेश्चन करने से पहले एक चीज़ समझते हैं कि अगर मुझे कोई ट्रायंगल दे रखा है इस तरह से, एक ट्रायंगल दे रखा है ये मान लीजिए, तो ये वाली जो ये वाला एंगल होगा वो उस वाले एंगल के बराबर होगा और ये वाला एंगल इस छोटे वाले एंगल में भी और इस बड़े वाले एंगल में भी होगा, यानी कि ये ट्रायंगल दोनों सिमिलर प्रूफ हो जाएंगे। और जैसे ट्रायंगल सिमिलर प्रूफ हो जाएंगे, ये ए बी और सी हो गया मेरे पास में, और ये मान लिया मैंने P और क्यू मान लिया, तो मैं ये कह सकता हूँ कि भाई ए P और Q, area of A P Q upon में area of A B C is equal to में क्या होगा, ए पी का स्क्वायर हो जाएगा आपका ये अपॉन में यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका ए और बी का स्क्वायर हो जाएगा, या ये कह सकता हूँ कि भाई ए क्यू का स्क्वायर अपॉन में यहाँ हो जाएगा आपका ए और सी के स्क्वायर के बराबर, या पी क्यू का स्क्वायर अपॉन में क्या हो जाएगा मेरे पास में बी सी के बी सी के स्क्वायर के बराबर। यानी कि सिमिलरिटी की प्रॉपर्टी होती है कि अगर मेरे दो ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हो जाते हैं तो उनके जो उनका जो एरिया होता है, उनका जो एरिया का रेशो जो होता है वो साइड की जो रेशो होती है उनकी जो साइड की रेशो के स्क्वायर के बराबर होती है। मतलब यानी कि अगर मेरे को ये ट्रायंगल पूरा दे रखा है कॉन्ग्रुएंट और मुझे अगर मैं ए पी का स्क्वायर निकालूं और मैं ए बी का स्क्वायर निकालूं तो इनके एरिया के रेशो के बराबर ही उनका रेशो आएगा। तो इसी प्रॉपर्टी को हम लोग यहाँ पर यूज़ करेंगे और इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। तो देखिए ये मुझे पता है कि भाई ये मेरे को इसने ये गिवन ये थ्री रखा है, तो इसका मतलब ये भी मेरे पास में थ्री आएगा, ये ए क्यू भी थ्री आएगा, और ये मेरे पास टू है तो ये मेरे पास में टू आएगा। यानी कि इसका तो आंसर जो आएगा मेरे पास में ए क्यू इक्वल टू कितना आएगा मेरे पास में आपका, वो मेरा थ्री होगा, और क्यू और सी जो होगा वो मेरे पास में टू होगा। यानी कि आंसर जो होगा थ्री रेशो टू ही इसका होगा करेक्ट। यहाँ पर ऑप्शन जो ए दे रखा है वो इस क्वेश्चन का करेक्ट दे रखा है। आई होप आप सभी को ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। जय हिंद, जय भारत।